एक कपल को शादी के 11 साल बाद लड़का हुआ। वह बहुत ही प्रेमी कपल थे और उनका लड़का उनकी आँखों का तारा था। एक सुबह जब उसका लड़का तकरीबन दो साल का था, पति ने एक दवाई की बोतल खुली देखी। उसे काम पर जाने में देरी हो रही थी, इसलिए उसने अपनी पत्नी से उस बोतल का ढक्कन लगाने और अलमारी में रखने को कहा। लड़के की मम्मी रसोई घर में व्यस्त थी। वो यह बात पूरी तरह से भूल गई थी। लड़के ने वह बोतल देखी और खेलने के इरादे से उस बोतल की ओर गया। बोतल के रंग ने उसे मोह लिया था, इसलिए उसने उसमें की दवाई पूरी पी ली थी। उस दवाई की छोटे बच्चे को छोटी सी मात्रा भी जहरीली हो सकती थी। जब वह लड़का नीचे गिरा, तब उसकी मम्मी उसे जल्द से जल्द उसे दवाखाने ले गई, जहाँ उसकी मौत हो गई। उसकी मम्मी पूरी तरह से हैरान हो गई थी। वह भयभीत हो गई थी कि कैसे अब वह अपने पिता का सामना करेगी। जब लड़के के पिता दवाखाने में आए तो उन्होंने अपने बेटे को मृत पाया और अपनी पत्नी ओर देखते हुए सिर्फ़ चार शब्द कहे, आपको क्या लगता है, कौन से होंगे वो चार शब्द? पति ने सिर्फ़ इतना ही कहा, आई love you darling. उसके पति का अनअपेक्षित व्यवहार आश्चर्यचकित करने वाला था। उसका लड़का मर चुका था, वो उसे कभी वापस नहीं ला सकता था और वो उसकी पत्नी में भी कोई कसूर नहीं ढूंढ सकता था। इसके अलावा आगे उसने खुद ने वह बोतल उठा के बाजू में रख दी होती तो आज उसके साथ यह सब ना होता। वह किसी पर भी आरोप नहीं लगा सकता था। उसकी पत्नी ने भी उनका इकलौता बेटा खो दिया था। उस समय उसे सिर्फ़ अपने पति से दिलासा और सहानुभूति चाहिए था और यही उसके पति ने उसे दिया। कभी-कभी हम इसी में समय व्यर्थ कर देते हैं कि परिस्थिति के लिए कौन जिम्मेदार है या कौन आरोपी है। हमें परिस्थिति को समझकर ही लोगों के साथ व्यवहार करना चाहिए और लोगों के कठिन परिस्थिति में उनका हमदर्द बनना चाहिए। कमेंट बॉक्स में हमें बताएँ कि आपको इस video के बारे में क्या पसंद आया। एक कपल को शादी के 11 साल बाद लड़का हुआ। वह बहुत ही प्रेमी कपल थे और उनका लड़का उनकी आँखों का तारा था। एक सुबह जब उसका लड़का तकरीबन दो साल का था, पति ने एक दवाई की बोतल खुली देखी। उसे काम पर जाने में देरी हो रही थी, इसलिए उसने अपनी पत्नी से उस बोतल का ढक्कन लगाने और अलमारी में रखने को कहा। लड़के की मम्मी रसोई घर में व्यस्त थी। वो यह बात पूरी तरह से भूल गई थी। लड़के ने वह बोतल देखी और खेलने के इरादे से उस बोतल की ओर गया। बोतल के रंग ने उसे मोह लिया था, इसलिए उसने उसमें की दवाई पूरी पी ली थी। उस दवाई की छोटे बच्चे को छोटी सी मात्रा भी जहरीली।